Hello friends, welcome back to my channel. आज हम फ्रेंड इस Video में See Look and Watch इन तीनों में क्या डिफरेंस है उसको देखेंगे। स्टूडेंट इसमें काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हैं कि तीनों में क्या डिफरेंस होते हैं। एग्जाम्पल के साथ समझने की कोशिश करेंगे। तो तीनों के माने होता है देखना, यानी आँखों से जो चीज़ देखते हैं उसको कहते हैं लुक, सी और वॉच। सबसे पहले हम देखते हैं वॉच। वॉच हम वहाँ लगाते हैं जहाँ हम अपनी अटेंशन यानी तवज्जो, ध्यान देकर किसी चीज़ को कुछ मिनट के लिए, कुछ घंटों के लिए, कुछ समय के लिए लगातार उसको देखते हैं, काफ़ी ज़्यादा अटेंशन उस पर देते हैं। जैसे आप इस Video को अगर आप तवज्जो से, अटेंशन से देख रहे हैं एक मिनट के लिए या दो मिनट के लिए, तो आप यहाँ वॉच लगाएंगे। आप कह सकते हैं I am watching you, ठीक है, मैं आपको देख रहा हूँ। तो यहाँ पर आप वॉच लगाएंगे। आप मूवी देख रहे हैं वहाँ भी आप वॉच लगाएंगे, या कोई भी चीज़ ऐसी जो मोशन कर रही हो यानी हरकत कर रही हो, दौड़ रही हो, उसे आप देख रहे हैं अगर ध्यान से, तो आप वहाँ वॉच का इस्तेमाल करेंगे। और सी का इस्तेमाल देखते हैं। सी आप वहाँ लगाएंगे, आप जो चीज़ें अपने आसपास देखते हैं जहाँ आप अटेंशन नहीं देते हैं, जैसे आप इस Video में और भी बहुत सी चीज़ें देख सकते हैं जिस पे आप गौर नहीं कर रहे हैं, तो चीज़ें आप क्या कर रहे हैं, सी कर रहे हैं। आप अपने चारों तरफ जो चीज़ें हैं इस वक्त बैठे हुए जहाँ भी हों, तो आप जो भी चीज़ें देख रहे हैं वो क्या है, सी कर रहे हैं, यानी आप देख रहे हैं। तो सी यानी इसमें आप अटेंशन नहीं देते हैं। बस कहते हैं कि हमने कल एक घोड़ा देखा, तो आप कह सकते हैं yesterday we saw a horse, हमने कल एक घोड़ा देखा, ठीक है। अब बचा हुआ है लुक। लुक अगर आप किसी ख़ास डायरेक्शन, किसी ख़ास दिशा में आप देख रहे हैं तो आप लुक का इस्तेमाल करेंगे। अगर कोई मुझसे कह देगा कि इस पेड़ को देखो, लुक एट this tree, तो यहाँ हम लुक का इस्तेमाल करेंगे किसी ख़ास डायरेक्शन में देखने के लिए। अगर कोई मुझे बुलाएगा देखो भाई ये क्या है, तो कहेगा ब्रो लुक, तो यहाँ वो इस्तेमाल करेगा लुक की, कि वो ख़ास डायरेक्शन या ख़ास दिशा में मुझे बुला रहा है देखने के लिए, तो हम वहाँ लुक का इस्तेमाल करते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको लुक, सी और वॉच में डिफरेंस जो है वो मालूम हो गया होगा।